क्या एक फिल्म सुपरस्टार ने अपने ही फैन का मर्डर करवाया, वो भी इसलिए क्योंकि उनके फैन ने उनकी कथित गर्लफ्रेंड को सोशल मीडिया पर ट्रोल किया था उनके और उनकी पत्नी के बीच में झगड़ा करवाने के लिए। बड़ी दिलचस्प कहानी है ये। कहानी शुरू होती है 9 जून की सुबह, जब बेंगलोर पुलिस को बेंगलोर के सुमनहल्ली एरिया से एक फ़ोन आता है और लोग पुलिस को बताते हैं कि नाले में एक लाश तैरती हुई मिली है। पुलिस वहां पहुंचती है, लाश को नाले से निकाला जाता है। तमाम इंक्वायरी करने के बाद एक एफआईआर मर्डर की रजिस्टर की जाती है। थोड़ी देर बाद बेंगलोर के ही एक पुलिस स्टेशन में चार लोग पहुंचते हैं और इस मर्डर की जिम्मेदारी खुद के सर लेते हैं। पुलिस के आगे ये कन्फेस किया जाता है कि ये मर्डर हम ही चारों ने किया है। पुलिस चारों को गिरफ्तार करती है और इंक्वायरी शुरू करती है। इसी बीच तमाम एविडेंस के आधार पर पुलिस इस लाश की पहचान करती है। Renukaswamy नाम का एक शख्स जो 33 साल का था और बेंगलोर के एक लोकल मेडिकल स्टोर में नौकरी किया करता था। ये शख्स Kannada फिल्म सुपरस्टार Darshan का डाई हार्ट फैन। पुलिस की इंक्वायरी आगे बढ़ती है तो इंक्वायरी के बाद पता चलता है कि Renukaswamy को मारने की जिम्मेदारी जिन चार लोगों ने ली है, उन्होंने ऐसा Kannada फिल्म सुपरस्टार Darshan के कहने पर किया है, जिन्हें चैलेंजिंग स्टार के नाम से भी जाना जाता है। पुलिस इंक्वायरी आगे बढ़ाती है और 11 जून की सुबह Darshan को मैसूर से बेंगलोर लेकर आया जाता है। मैसूर के एक होटल में Darshan मौजूद थे, उन्हें इंक्वायरी के लिए बेंगलोर बुलाया जाता है। इंक्वायरी आगे बढ़ती है और पुलिस 11 जून को Darshan को 6 दिन की पुलिस कस्टडी में ले लेती है। लेकिन ये कहानी सिर्फ यहीं समाप्त नहीं होती। Pavithra Gowda नाम की एक और एक्ट्रेस, फैशन डिजाइनर को भी पुलिस अरेस्ट करती है और उन्हें भी पुलिस कस्टडी में लिया जाता है। अब यहाँ से कहानी में नए ट्विस्ट आने शुरू होते हैं। लिंक निकालना शुरू करती है पुलिस Pavithra Gowda और Darshan के बीच में। Pavithra Gowda और Darshan को मिलाकर कुल 12 लोगों को बेंगलोर पुलिस ने अभी तक इस पूरे इंसिडेंट में गिरफ्तार किया है। लेकिन कहानी में ट्विस्ट तब आता है जब पुलिस को यह पता चलता है कि Darshan के कहने पर उन चार लोगों ने Renukaswamy को इसलिए मारा क्योंकि Renukaswamy online इंस्टाग्राम पर Pavithra Gowda के पोस्ट के नीचे कमेंट्स कर कर उन्हें हरास कर रहे थे। Pavithra Gowda ने मदद के लिए Darshan को अप्रोच किया। Darshan के कहने पर इन चार लोगों ने 8 जून को Renukaswamy को एबडक्ट किया, यानी कि उन्हें अगवा कर कर ये एक जगह लेकर गए, एक कार स्टेशन में लिहाजा वहां पर ले जाकर Renukaswamy को रखा गया। Renukaswamy को मारपीट की गई। थोड़ी देर बाद वहां पर Darshan भी अपनी जिप्सी लेकर पहुंच गए। ये बात एक सीसीटीवी कैमरा में रिकॉर्ड हुई। Darshan जब वहां से निकले तो Renukaswamy को असॉल्ट करना कंटिन्यू रखा इन चारों लोगों ने, जिसके चलते Renukaswamy की मौत हो गई। 9 जून की सुबह इन्हीं लोगों ने Renukaswamy को एक नाले में फेंका Darshan के कहने पर, जहां से पुलिस ने Renukaswamy की लाश बरामद की और पूरी इंक्वायरी शुरू हुई।
उसके बाद पुलिस ने और इंक्वायरी करनी शुरू की कि Pavithra Gowda और Darshan के बीच का रिश्ता क्या है। आपको बता दें कि Darshan जो है एक मैरिड सुपरस्टार हैं, Kannada फिल्म इंडस्ट्री के बहुत बड़े सुपरस्टार हैं। इनकी वाइफ हैं विजय लक्ष्मी, लेकिन इनकी वाइफ से इनके संबंध अब एक्टिव नहीं है। साल 2011 में इनकी वाइफ ने इनके ऊपर डोमेस्टिक वायलेंस का आरोप लगाया था और उसके बाद से ऐसा बताया जाता है कि इनकी वाइफ और इनके संबंधों में हल्की सी अनाबनी आने लगी थी। Renukaswamy जो कि Darshan के फैन थे, उन्होंने Pavithra Gowda की पोस्ट के नीचे कमेंट कर कर Darshan और विजय लक्ष्मी जो कि उनकी वाइफ हैं, उनके बीच के रिश्ते में दरार डालने के लिए Pavithra Gowda को जिम्मेदार ठहराया और उन पर तमाम कमेंट्स किए, ट्रोल्स भी किए, जैसा आप उसे कह सकते हैं, जिसको लेकर Pavithra Gowda ने अपनी आपत्ति जताई और Darshan की मदद मांगी और उसके आगे की कहानी आपको पता है। 24 जनवरी का ये पोस्ट आप एक बार अपनी स्क्रीन पर देखिए। ये Pavithra Gowda के इंस्टाग्राम हैंडल से किया गया है। इसके अंदर आपको पवित्रा नजर आएंगी, Darshan नजर आएंगे, दोनों की एक साथ बेहद तस्वीरें नजर आएंगी अलग-अलग लोकेशंस पर। और कैप्शन में जो पवित्रा लिख रही हैं उससे ये इंडिकेट होता है कि 10 साल के अपने इस सफ़र को सेलिब्रेट करने के लिए पवित्रा ने ये पोस्ट लिहाजा किया है। इसी पोस्ट के अंदर आपको Darshan की बेटी भी नजर आएंगी, जिनकी कुछ तस्वीरें Darshan के साथ और कुछ तस्वीरें पवित्रा के साथ हैं। ये बेटी Darshan और विजय लक्ष्मी की हैं, जो Darshan की वाइफ रह चुकी हैं साल 2011 में, जिन्होंने इनके ऊपर डोमेस्टिक वायलेंस का आरोप लगाया था। पुलिस हो सकता है 6 दिन की कस्टडी को एक्सटेंड करने के लिए, अ, मजिस्ट्रेट से रिक्वेस्ट करे और उसके बाद इस केस को अनफोल्ड करने की कोशिश की जाए।